हेलो दोस्तों, welcome to OnlyIAS। जैसा कि आप सभी जानते हो कि यूपीएससी के द्वारा एनुअल कैलेंडर रिलीज़ कर दिया जा चुका है एंड उसमें यूपीएससी की तरफ से हमें बताया गया है कि 2023 का जो प्रीलिम्स होने वाला है वो नेक्स्ट ईयर 28 मई को होने जा रहा है। यानी कि मोटा-मोटा अगर मैं बात करूं तो नियरली एक साल है हमारे पास हमारा अगला अटेम्प्ट के लिए। तो कहीं ना कहीं इस टाइम पे ये बिल्कुल बेस्ट टाइम है कि हम अपने प्रिपरेशन की तरफ अच्छे से लग जाएं, हमारा जो गोल है उसके लिए अच्छे से हम एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के थ्रू काम कर पाएँ, ताकि जो भी हमारा टारगेट है नेक्स्ट ईयर के लिए उसको अच्छे से अचीव कर पाएँ। देखो, हो सकता है कि आप एक बिगनर हो, राइट, या फिर आपने कुछ चीज़ें ऑलरेडी पहले से पढ़ रखी हो पर अब आप सोच रहे हो कि नहीं, आप बिल्कुल एक प्रॉपर प्लान के थ्रू पढ़ना चाहते हो, या फिर आप थर्ड कैटेगरी that is एक वर्किंग प्रोफेशनल हो। तो मैं तीनों के जो कंसर्न्स होंगे वो इस वीडियो में एड्रेस करने की कोशिश करूंगा। साथ ही हम एक प्रॉपर स्टडी प्लान बताने की कोशिश करेंगे जिसको यूज़ करके हम ये इंश्योर कर सकते हैं कि हमारे जो चांसेस है सिलेक्शन के वो बेहतर हो पाएँ। तो थोड़ा इसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया, हमारा प्रीलिम्स है नेक्स्ट ईयर 28 मई 2023 को एंड जो मेंस होने वाला है वो अराउंड फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 2023 को होने जा रहा है। अब यहाँ से पहले एक चीज़ नोटिस करो कि प्री और मेंस के बीच में गैप कितना है। ये नियरली हमारे पास मई, जून, जुलाई, अ, एंड अगस्त, यानी कि 3.5 मंथ्स अप्रॉक्सीमेटली दोनों के बीच में हमें मेंस और प्री के बीच में मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं आप एक चीज़ सोचो कि क्या 3.5 महीने में बहुत ईजिली मेंस की तैयारी हो सकती है क्या? देखो, करने को लोग कर सकते हैं नो डाउट, बट कहीं ना कहीं अगर हम अपने मेंस को भी अच्छे से ध्यान से दें, यानी कि उसकी तरफ भी अच्छे से वर्क करें, तो हम ये चीज़ इंश्योर कर सकते हैं कि हमें जो भी पढ़ना है वो प्री कम मेंस पढ़ना है। प्री कम मेंस का मीनिंग कि जैसे मान लो आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो सिर्फ उसका प्री वाला हिस्सा नहीं पढ़ना, उसका पीछे का जो एनालिसिस है, किस तरह से मेंस में उस पर क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, वो चीज़ें भी कहीं ना कहीं हमें साथ में लेके चलनी पड़ेगी। तो जब हम इस तरह से प्री का भी और मेंस का भी जो भी सिलेबस है वो साथ में मिलके पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होंगे, हम चीज़ों को बेहतर ढंग से एनालाइज कर पाएंगे। और ये जो 3.5 मंथ्स है ये थोड़ा कम टाइम होता है नो डाउट प्रीलिम्स और मेंस के बीच में। तो अगर हमने चीज़ों को ऑलरेडी अच्छे से मेंस के कॉरस्पॉन्डिंग चीज़ों को पढ़ लिया है तो हमें एक एडवांटेज होगा जब हम प्री क्लियर कर लेंगे, राइट। तो जो भी हम स्ट्रेटजी बनाएंगे उसी को ध्यान में रखते हुए बनाएंगे। तो उसी बेसिस पे मैंने आपके जो सब्जेक्ट्स हैं उनको दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। एक ऐसे सब्जेक्ट जो सिर्फ और सिर्फ हमारे मेंस के लिए रेलेवेंट है, यानी कि मेंस ओनली, और दूसरे जो प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है और मेंस के लिए भी। देखो, एक तीसरी कैटेगरी भी है, जैसे कि सिर्फ जो प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, बट ऐसे सब्जेक्ट्स बहुत ही कम है, जैसे मान लो सी सेट हो गया, राइट। तो ये थर्ड कैटेगरी बहुत ही छोटी है, तो इसको थोड़ा इग्नोर करते हैं। हम इन दोनों चीज़ों पे फोकस करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जो सिर्फ मेंस में आते हैं बट प्री में नहीं आते, और ऐसे कौन से सब्जेक्ट हैं जो प्री में भी और मेंस में भी आते हैं, तो इन पे हम अकॉर्डिंगली फोकस कर सकते हैं।
एक चीज़ और देखो, जैसे हमारा एग्ज़ाम है 28 मई को, ठीक है, 28 मई 2023 को, तो एटलीस्ट जो इसके तीन महीने होंगे पहले के, यानी कि एक हो गया मई का मंथ, उसके पहले अप्रैल का मंथ एंड उसके पहले मार्च का मंथ। ये महीने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं प्री से पहले एंड कहीं ना कहीं हमें इंश्योर करना चाहिए कि जो लास्ट के थ्री मंथ्स है ना बिफोर प्रीलिम्स, यहाँ पर हम अपना ज़्यादा से ज़्यादा फोकस प्रीलिम्स पर ही रखें, राइट। तो जो स्ट्रेटजी हम अडॉप्ट करेंगे उसी हिसाब से करेंगे कि आखिर के जो आपके तीन महीने हैं ना प्रीलिम्स से पहले, वहाँ पर आप प्रीलिम्स के रिगार्डिंग रिवीजन हो गया, मॉक टेस्ट हो गया, ये सारी चीज़ें अच्छे से उन मंथ्स में कर पाओ। तो ज़रा स्टार्ट करते हैं प्रीलिम्स और मेंस के सब्जेक्ट्स देख लेते हैं कौन कौन से हैं। तो इसके अंडर आपके आ जाएँ जैसे कि ancient medieval and modern history, साथ ही इकोनॉमी के बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हो जाता है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, Environment, इकोलॉजी, ये प्री और मेंस दोनों में बहुत ही इंपॉर्टेंट वेटेज रखते हैं। साथ ही साथ art and culture, science and technology, I R and और इंटरनेशनल रिलेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन, ये भी कंपोनेंट है, जी एस टू में पूछा जाता है। साथ ही साथ इकोनॉमी के साथ ही related economic survey and budget and उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी करंट अफेयर्स हो गया, एंड लास्टली सी सेट। देखो सी सेट जैसे कि मैंने आपको बताया था ये प्री ओनली है, बट मैंने एक सुविधा के लिए आपके यहाँ पे रख दिया है। एंड लास्टली हमने मॉक टेस्ट भी प्रैक्टिस करने हैं, चाहे वो प्रीलिम्स के कॉरस्पॉन्डिंग हो चाहे वो मेंस के कॉरस्पॉन्डिंग हो, क्योंकि प्रीलिम्स के कॉरस्पॉन्डिंग करेंगे तो हम एमसीक्यूज कैसे प्रैक्टिस करते हैं, नॉलेज उससे बढ़ेगी, एंड जब मेंस में करेंगे तो आंसर राइटिंग स्किल्स हमें सीखने को वहाँ पे मिल जाते हैं, राइट। और अगर मैं बात करूँ सिर्फ और सिर्फ मेन्स की, तो इसमें एक मेजर कॉम्पोनेंट होता है आपका ऑप्शनल, जैसे कि किसी का सोशियोलॉजी होता है, साइकोलॉजी होता है, political science and international relation होता है, तो इस तरह के मल्टीपल ऑप्शनल्स होते हैं। तो उनमें से जो आपका ऑप्शनल होगा वो एक अच्छा खासा टाइम आपके प्लान का ले लेगा, राइट। उसके साथ ही साथ इंडियन सोसाइटी, एथिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जी एस फोर का component, internal security, world history, post independence history, essay का पूरा एक पेपर होता है 250 मार्क्स का ही, governance, social justice, disaster management and last जैसे कि मैंने बोला आंसर राइटिंग एंड मॉक्स। तो इनमें से कुछ सब्जेक्ट तो ऐसे हैं जो थोड़े छोटे होते हैं एंड कम टाइम में भी कवर कर सकते हैं, but on the other hand जैसे मैंने आपको बताया ऑप्शनल, एथिक्स एंड एसे वाला कंपोनेंट ये थोड़ा अच्छे से टाइम डिमांड करते हैं एंड काफ़ी स्कोरिंग भी होते हैं, राइट। तो उसी वेटेज के हिसाब से हम इनको प्लान में एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। तो ज़रा डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा डिटेल्ड प्लान के बारे में। देखो एक चीज़ मैं अगर आपके प्लान के बारे में पहले आपको सजेस्ट करूं, एक तो पहली चीज़ कि हर इंसान की अपनी अपनी स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस होती हैं, तो आपको क्या करना है, अपनी स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेस के हिसाब से इस प्लान के अंदर आप थोड़े चेंजेस कर सकते हो, राइट, ताकि इंश्योर किया जा पाए कि जो भी हम प्लान बनाएं वो एक बेस्ट प्लान की तरह हो। तो जो आपको ठीक लगे चेंजेस उसमें आप अकॉर्डिंगली अपने एंड पे कर सकते हो। साथ ही साथ आपको अपने सोर्सेज को लिमिट रखना है, होता क्या है कि कई बार हम किसी की बात में आ जाते हैं, बोलते हैं कि अच्छा ये बुक भी अच्छी है, ये बुक भी अच्छी है। तो देखो होता क्या है कि इकोनॉमी की, जैसे कोई भी सब्जेक्ट की एक बुक अगर आप पाँच बार पढ़ रहे हो ये ज़्यादा बेटर है रेदर देन कि आप पाँच बुक्स लेके बैठ जाओ और फिर सोचो कि मैं सारी की सारी कवर कर लूँ। ये अच्छी स्ट्रेटजी नहीं है। आपको एक ही बुक को मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करते जाना है, राइट। तो अपने लिमिट, अपने सोर्सेज को अच्छे से एक बार डिसाइड कर लो एंड फिर उनको अच्छे से फॉलो करो, राइट। तो अगर मैं बात करूं अपने प्लान की, तो नियरली अगर हम जून से अगर हम अपना अच्छे से तैयारी करना स्टार्ट करें तो आप अपने प्लान में दो सब्जेक्ट्स लेके चल सकते हो। दो सब्जेक्ट्स लेने का क्या फ़ायदा होता है कि आप ना थोड़ा मोनोटनस फील नहीं करते। देखो ऐसा नहीं लगता कि अच्छा मैं सुबह भी यही पढ़े जा रहा हूँ, सुबह भी पॉलिटी पढ़ा, दोपहर में भी, रात को भी, तो कहीं ना कहीं ऐसे ना मोनोटनस लाइफ हो सकती है। तो बेटर ये रहता है कि हम दो सब्जेक्ट्स लेके चलें। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि आपने स्टार्ट किया मान लो एंशिएंट हिस्ट्री के साथ एंड साथ ही साथ आपने दूसरा सब्जेक्ट पकड़ लिया ज्योग्राफी, तो उस हिसाब से आपका एंशिएंट हिस्ट्री लगभग एक महीने में ख़त्म हो जाएगा अगर आप उसको अच्छे से पढ़ रहे हो, या फिर उसके भी थोड़ा कम टाइम में ही। एंड साथ ही साथ ज्योग्राफी नियरली आपका लगभग दो मंथ्स भी ले सकता है, ठीक है। और एक बार आपका एंशिएंट हिस्ट्री पूरा कंप्लीट हो जाए तो आप मूव कर सकते हो मेडिवल हिस्ट्री के कॉरस्पॉन्डिंग, ठीक है। तो उसके साथ ही आप मेडिवल हिस्ट्री की तरफ मूव करते हुए आप मॉडर्न हिस्ट्री की तरफ चले जाओगे। एंड दो महीने में जब आपका ज्योग्राफी कंप्लीट हो गया तो जो आपके नेक्स्ट सब्जेक्ट है जैसे कि इकोनॉमी हो गया, पॉलिटी हो गया, इन सब्जेक्ट्स की तरफ मूव कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं। एंड अगर आपने इनका एक मेजर चंक कंप्लीट कर लिया तो काफ़ी हद तक आप अपने एग्जाम की तरफ कॉन्फिडेंट भी फील करोगे। तो let's say आपने यहाँ पे पॉलिटी को अपना स्टार्ट कर दिया, तो इसके बेसिस पे आप अपने पॉलिटी को अच्छा टाइम दे सकते हो, राइट। तो मान लो कि आपका टू से 2.5 मंथ्स के अंदर पॉलिटी ही चला, और एक बार आपका मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट हो गया तो आपके जो भी बाकी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप इकोनॉमी ले लो, ठीक है ना, इकोनॉमी और पॉलिटी एक्चुअली में काफ़ी बड़े सब्जेक्ट्स हैं, तो नियरली दो से ढाई महीने तो डेफिनेटली इन सब्जेक्ट्स की तरफ चले जाते हैं। एक चीज़ इसके साथ ही साथ आपको ये भी इंश्योर करनी है कि जब तक let's say जुलाई तक आपको अपने ऑप्शनल को फाइनल कर लेना है। काफ़ी बार स्टूडेंट्स के मन में कन्फ्यूज़न होती है कि कौन सा ऑप्शन लिया जाए, तो आप अच्छे से अपने ऑप्शन को एनालाइज करके ये देख के कि कौन से में आपको ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा है, उस बेसिस पर आप by the end of July ये चीज़ें फाइनलाइज कर सकते हो। एंड वहाँ पर आप फ्रॉम अगस्त ऑनवर्ड्स एक तीसरा स्लॉट बना सकते हो अपने ऑप्शनल के लिए। जो देखो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए ये चीज़ थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है कि एक दिन में वो इतना ज़्यादा नहीं टाइम निकाल पाते, तो उनको क्या करना है, उनको वीकेंड्स पे ये चीज़ इंश्योर करनी है कि ऑप्शनल भी पीछे ना छूटे, क्योंकि ऑप्शनल भी देखो देखो 500 मार्क्स का नियरली हमारे मेंस में हमसे पूछा जाता है। उसके साथ ही साथ हम इकॉनमी के साथ एक बार कंप्लीट हो जाए, पॉलिटी कंप्लीट हो जाए, फिर हम साइंस एंड टेक की तरफ मूव कर सकते हैं, राइट। एंड एक बार जब हमारा इकोनॉमी कंप्लीट हो गया तब हम Environment इकोलॉजी जैसे सब्जेक्ट की तरफ मूव कर जाएंगे। एंड साथ ही साथ यहाँ पे आपको ये भी इंश्योर करना है कि जो मेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था Indian society, right, international relations, वैसे तो दोनों में भी आता है, प्रीलिम्स में भी आता है, मेंस में भी, तो इसको भी आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड एक बार आप कॉरस्पॉन्डिंग मूव करके जनवरी की तरफ, तब आप और कुछ सब्जेक्ट जैसे सोशल जस्टिस हो गया, राइट, गवर्नेंस हो गया, उसके साथ ही इंटरनल सिक्योरिटी हो गया। एंड साथ ही आप जब आप फरवरी के आसपास पहुंचोगे तब आप रियलाइज़ करोगे कि उस साल का बजट एंड इकोनॉमिक सर्वे भी तब रिलीज़ हो जाएगा, राइट। तो आपको कुछ दिन बजट एंड इकोनॉमिक सर्वे के कॉरस्पॉन्डिंग भी डिवोट करने हैं, क्योंकि इनका भी एक अच्छा खासा वेटेज आपको प्री एंड मेंस में देखने को मिल जाएगा। फिर एक बार आप मार्च तक आते आते जो भी आपके बाकी जो सब्जेक्ट्स बच गए, चाहे मान लो थोड़ा एथिक्स को ज़्यादा ज़्यादा टाइम देना है, यहाँ पे नियरली एक से दो महीने आपके जा सकते हैं एथिक्स के कॉरस्पॉन्डिंग, एंड जो भी मिसलेनियस आपका हो जाएगा वो आप मार्च के कॉरस्पॉन्डिंग रख सकते हो। तो यानी कि जो बाकी के मार्च, अप्रैल और मई का मंथ होगा वो आप प्योरली एंड प्योरली प्रीलिम्स के corresponding revision and mock test देने के कॉरस्पॉन्डिंग यूज़ करोगे। एक और चीज़ इसमें आपको मैं ऐड ऑन कर दूं, आप सोच रहे होगे कि सर सी सेट का कैसे करेंगे। देखो सी सेट के कॉरस्पॉन्डिंग आप क्या कर सकते हो, सी सेट आप कर सकते हो let's say Saturdays को। तो जो मैंने आपको प्लान बताया ना, आप वो प्लान क्या कर सकते हो, ये, ये जो पीछे दो सब्जेक्ट्स का प्लान बताया, आप ये मंडे से लेके फ्राइडे तक इसको फॉलो कर सकते हो। फिर सैटरडे को क्या करना है, सैटरडे को इन्हीं टॉपिक्स की क्या कर लेनी है, एक क्विक रिवीजन कर लेनी है। एंड साथ ही साथ संडे को इसके कॉरस्पॉन्डिंग आप क्या कर सकते हो, कुछ टॉपिक्स का मतलब एमसीक्यूज दे दिया या फिर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर ली उस पर्टिकुलर टॉपिक के रिगार्डिंग। तो पूरा वीक के अंदर जो चीज़ पढ़ी वो चीज़ ही आपने टेस्ट दे दिया उसका, तो कहीं ना कहीं आपकी चीज़ वो काफ़ी हद तक कवर हो गई। और सी सेट के कॉरस्पॉन्डिंग देखो होता क्या है, कईयों का सी सेट अच्छा होता है, मतलब they are good at C SAT, but कईयों का सी सेट थोड़ा सा उतना अच्छा नहीं होता। तो आप अपने हिसाब से कितना टाइम आपको चाहिए सी सेट के कॉरस्पॉन्डिंग, उसके कॉरस्पॉन्डिंग आप ये चीज़ें मैनेज कर सकते हो कि सी सेट को कितना टाइम देना है। एंड सैटरडेज को आप मान लो एक से दो घंटे हर वीक इस हिसाब से देते रहोगे तो एक साल में आप डेफिनेटली सी सेट में काफ़ी अच्छे हो जाओगे। एक चीज़ और आपको यहाँ पे साथ ही साथ देखनी है, वो है थोड़ा करंट अफेयर्स के कॉरस्पॉन्डिंग। देखो करंट अफेयर्स जैसे कि न्यूज़पेपर्स हो गया, राइट, तो इसको भी आपको around half an hour half an hour से वन आवर डिपेंडिंग अपॉन कि आप स्टेज के प्रिपरेशन के किस स्टेज पे हो, उसके कॉरस्पॉन्डिंग आप इसके कॉरस्पॉन्डिंग देख सकते हो। जैसे कि हर डेली मॉर्निंग आपको पता ही है कि सुमित सर के द्वारा एडिटोरियल का डिस्कशन किया जाता है, तो आप उसकी हेल्प भी यहाँ पे ले सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को यहाँ पे बेटर बना सकते हो। साथ ही एक और लास्ट चीज़, रिवीजन पे भी आपको फोकस करना है कि आपको पहले तो देखो वीकेंड पे जैसे मैंने आपको बताया कि हर सैटरडे को आपको जो भी वीक में पढ़ा उसको रिवाइज करना है, फिर थोड़े थोड़े टाइम के बाद ना चीज़ों को रिवाइज करते रहो। अब ऐसा होगा मान लो आपने ना कि बाय जुलाई एंड मान लो हिस्ट्री कंप्लीट कर ली, तो नेक्स्ट ईयर तक आपको कैसे वो याद रहेगी, वो तभी याद रह पाएगी जब आप चीज़ों की मल्टीपल रिविजन्स कर रहे हो।
देखो, याद रखने का यही तरीका है और कोई तरीका नहीं है। आपको मल्टीपल रिवीजन्स देनी है, मॉक टेस्ट करने हैं, चीज़ों के अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, एमसीक्यूज लगाने हैं, उसी बेसिस पे चीज़ें एक लंबे टाइम के कॉरस्पॉन्डिंग आपके उसमें दिमाग में रिटेन रहेंगी, राइट। और अगर मैं बात करूं ONLYIAS की टीम की तरफ से, देखो हमारी तरफ से भी ना एक माइक्रो लिस्टिंग शेड्यूल भी आपको बनाया गया है। जैसे जो प्रारंभ बैच के स्टूडेंट्स हैं ना, उनके कॉरस्पॉन्डिंग ये पर्टिकुलर शेड्यूल फॉलो किया जाता है और आप सभी भी इस पर्टिकुलर शेड्यूल का फ़ायदा उठा सकते हो। कैसे? जैसे इसमें ना चीज़ों की माइक्रो लिस्टिंग करी गई है। जैसे फॉर एग्जांपल, अब एंशिएंट हिस्ट्री तो बता दिया, बट एंशिएंट हिस्ट्री में क्या, जैसे कि पैलियोलिथिक पीरियड हो गया, stone age, chalcolithic age, Indus valley civilization, ये जैसे मान लो पाँच या छः टॉपिक्स हैं, ये कवर किए जाएंगे इस पर्टिकुलर वीक के अंदर। तो आप भी इस पर्टिकुलर शेड्यूल के साथ चल सकते हो कि अच्छा ये इस हफ्ते में मुझे ये ये टारगेट्स कंप्लीट करने हैं, ज्योग्राफी के कॉरस्पॉन्डिंग मुझे ये छः से सात टारगेट कंप्लीट करने हैं। तो कहीं ना कहीं जब आपके पास एक प्रॉपर प्लान, एक प्रॉपर शेड्यूल होता है, तो एक कंसिस्टेंसी आपके प्रिपरेशन में आती है और वही कंसिस्टेंसी आपको हेल्प करती है अपने एग्जाम को क्रैक करने में। तो मेक श्योर कि आप इस टाइप के शेड्यूल का इसका यूज़ कीजिए। मैं इसकी PDF भी आपको अवेलेबल करवा दूंगा हमारे TELEGRAM Channel that is OnlyIAS पे ऊपर, ताकि आप इस पर्टिकुलर शेड्यूल को फॉलो करके अपनी प्रिपरेशन को एक कंसिस्टेंट मैनर में अच्छी तरह से उसकी तरफ मूव कर पाओ। साथ ही साथ यहाँ पे कौन से आप क्या सोर्सेज को फॉलो कर सकते हो उसके कॉरस्पॉन्डिंग भी आपको यहाँ पे चीज़ें मिल जाएंगी। एंड कॉरस्पॉन्डिंग जो प्रारंभ बैच के स्टूडेंट्स हैं वो जानते ही हैं कि आपको यहाँ पे वीकली current affairs क्लासेस भी मिल जाती हैं एंड साथ ही साथ C SAT classes and corresponding test series किस तरह से प्रैक्टिस करनी है वहाँ पर भी आपको हेल्प हो जाती है। तो आप सब भी ये पर्टिकुलर शेड्यूल को कहीं ना कहीं फॉलो करके अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर बना सकते हो। So friends, this it for this video. I hope आपको समझ आया होगा कि एक साल के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है, किस तरह से आप इन चीज़ों से फ़ायदा उठाकर ये इंश्योर कर सकते हो कि आप अपनी प्रिपरेशन में जो एक इनकंसिस्टेंसी आपकी आ गई है ना, वो एक टारगेट बेस्ड फ्रेमवर्क के थ्रू आप एक स्ट्रक्चर्ड मैनर के साथ किस तरह से प्रोसीड कर पाओ, राइट। सो इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। This it for this video. Good bye and good luck.